सब्सक्राइब करें तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे कि आप किस तरह के से अपने PCA लैप्टॉप की हेल्प से IRCTC की वेबसाइट में जाकर टिकेट बुक कर सकते हैं और दोस्तों देखिए जो प्रोसिस मैंने आपने को बताया है अगर आपको ट्रेन के टिकेट बुक करने नहीं आते है और अभी तक हमने कभी ट्रेन के टिकेट बुक नहीं कर रहे हैं तो इसको दिखते दोस्तों आपको 100% ट्रेन के टिकेट बुक करने आ जाएगा और कंफर्म दोस्तों आपको एटेन के टिकेट बुक होगा और दोस्तो तो जो पेमेंट होगा हमने ATM की थ्रू दोस्तो इसका पेमेंट करा है तो आप घर बेटे ही दोस्तो आपने टिकेट बुक कर सकते हैं तो दोस्तो इसके लिए हमको चलना पड़ेगा अपनी कंप्यूटर की स्क्रीन पर तो चलिए दोस्तो आज चुके हम अपनी कंप्यूटर क स्क्रीन पर तो सबसे पहले हम Chrome ब्राउजर को open यहां पर कर लेते हैं उसके बाद हम गूगल को open कर लिया है अब दोस्तों हमको यहां पर देखिए जो IRCTC जो इंडियन रेलवे की वेबसाइट उसमें जाना है तो IRCTC यहां पर टाइप करके आपको देखिए सीधे इस वेबसाइट पर चले जाना है पहला लिंक आपको मिलेगा इस पर हमको क्लिक कर लेना है तो यहां पर देख सकते हैं इनकी जो वेबसाइट है यहां पर open हो चुकी है अब देखिए यहां पर आपको लिक दिख रहा होगा उपलिक तरह लॉग इन और रेजिस्टर अगर दोस्तों आपने यहां पर पहले से अपनी customer ID नहीं बनाए भी रेजिस्टर इसमें नहीं करा वह तो सबसे पहले आपको रेजिस्टर यहां पर करना होगा अब दुस्तों अगर आपको register करना नहीं आता है तो आप मुझे comment box पे बता सकते हैं मैं आपके लिए इसके लिए भी वीडियो बना दूँगा वैसे मैंने IRCTC की app के लिए register करने का वीडियो पहले से बनाए हुआ है i button उसका link आ रहा है आपको reset करने के लिए password पूचिएगा तो हमने देखिए ID और password यहां फिल कर लिया है उसके बाद आपको captcha मिलेगा देखिए यहां पर text in the box बिलो यहां पर देखिए capture है यह capture हम यहां पर फिल कर लेते हैं तो capture हम आपके फिल कर लिया है CAPTCHA जो होता है तो इसको बिल्कुल सही सही आपको फिल करना पड़ता है नहीं तो यहां पर error आती है आपको दुबारा से CAPTCHA डालना होता है अब देखें यहां पर login and booking with OTP की through भी आप कर सकते हैं तो हमने CAPTCHA भी डाल दिया है यह आपके डिपेंड करता है दोस्तों आप किस तरह किसे को login करना चाहते हैं तो sign in इसको हम कर लेता है तो देख सकते हैं जैसे मैं आपको बताया था invalid CAPTCHA भी आया है यह तो तो दोबार से हम सही CAPTCHA डाल लेते हैं चलिए इसको करते हैं साइन इन तो देख सकते हैं हमारा जो अकाउंट है वो ओपन हो चुका है अब दोस्तों देखिए हमको ticket book करना है train का सबसे पहले हम train का ticket जो book करना है इसके लिए हमको चाहिए दाए from to to बतला हमको कहां से कहां तक जाना है तो station हमको यहां पर select कर लेना है तो सबसे पहले में select कर तो इस यहां हमको पना जाना है तो यह हमने सबसे पहले station हमको select करने होंगे अब दोस्तों उसके बाद आता है देखे category किस तरह के से यहाँ पर आती है general, ladies, low birth और यहाँ पर काफी ततकाल टेकेट अगर आप बुकरना चाहते हैं प्रीमें ततकाल तो हम general page को select कर लेते हैं अब यहाँ से दोस्तों आप देखिए आपको अपनी journey किस दिन करनी है वो date आपको यहाँ पर select करनी होगी तो चलिए इसको यहाँ से हम select कर लेते हैं इस तरके से यह खुलेगा जैसे कि अब select करता है चार तारीक हमने select करी है दिसमर बहनेगी चलिए आप शुरू करते हैं अब यहाँ पर हमको देखिए चेयर कार वाली यह गाड़ी है तो इसको जो रेल गाड़ी है चेयर कार हम यहाँ पर select करने नहीं तो यहाँ सीदे अभी आप search कर सकते है तो इसको हमने search यहाँ पर कर लिया है जो seat की देखिए जो दिखा रहा है वहाँ पर यहाँ पर आपको side में दिख रहा होगा जनी classes इसमें भी आपको दिखाई दे जाएंगी अब हम नीचे की तरह आते हैं तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं आप देखिए यहाँ पर जन्त सताब दे आपको देख रही है तो इस train से हमको यहाँ पर journey करनी है आप किसी भी train से दोस्तों जिसपे आपको सुविदा हो उस train का ticket बुक कर सकते हैं जैसे मैं आपको बता रहा हूँ तो यह वाली train जैसे है तो इसमें हम क्लिक कर लेते हैं seat देख booking हो जाएगी तो चलिए आप बुक नाओ पर हम क्लिक कर लेते हैं तो इसको हमने select कर आया पर और इसका देखिए दोस्तों कितने रुपय का ticket होगा यहाँ पर यह आ जागा देखिए 135 रुपीस का ticket है अब दोस्तों इसको हमको बुक नाओ पर क्लिक कर लेना है अब यह आप आपको पूछेगा आई एगरी समें कर लीजिए आप तो आप देख सकते हैं यह हमारा यहाँ पर इस तरह किसे जब आप इसमें करेंगे तो इन नया page हमारा open हो जाएगा अब देखिए हमारे station जो रूर्की से नई दिल्ली सेलेक्ट करता है यहाँ पर आ चुका है और arrival time इ जाएगी station पे और departure बतलब 7 बच कर 12 मिनट पे चल देगी एक दिन की हमारी जर्नी होगी यह day 1 और boarding date है 4 December 2021 तो यह सब आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी अब दोस्तों हमको यहाँ पर passenger जो passenger हमारे travel कर रहे हैं उनकी detail यहाँ पर देनी होती है तो चलिए उनकी detail तो दोस्तों हमने एक passenger की यहाँ पर detail add कर लिए अब देखे सब्सक्राइब आपको यहाँ नाम लिखना होगा age लिखना होगी साथ में male, female, gender यहाँ पर लिखना होगा और citizen कहा के हैं यहाँ आपके हमने इंडिया लिख दिया है साथ में seat अगर आपको देखे कुछ special चीए no फिर फ्रेंस यहाँ विंडो सीट जीए तो यहाँ यहाँ पर select कर सकते हैं अब हमको दूसरा passenger यहाँ पर add करना है तो चलिए यहाँ पर add हम कर लेते हैं add passenger हम जाएंगे यहाँ जल्दी से दूसरा passenger भी add कर लेते हैं तो दोस्तों हमने दोनों passenger की यहाँ पर detail दे दी है आप इसी तरगे से देखिए और passenger अगर आपके हैं तो यहाँ पर add passenger आप कर सकते हैं अब देखिए यहाँ पर देखिए जो हमारा contact details है जो हमारे दोस्तों यह ticket होगा हमारे gmail id में जाएगा साथ हमारे mobile जो हमारे register इसमें कराया है उसमें जाएगा अगर दोस्तों अगर टिकेट या जो भी इसकी जानकर या यहाँ भीजनी तो यहाँ पर उसका mobile number आपको फिल कर देना है चली mobile number भी हम फिल कर देते हैं तो यहाँ पर mobile number हमने से डाल लिया है अब दोस्तों देखिए एक नई चीज जिसमें पहले यह चीज नहीं होती थी your destination address यहाँ पर आपको ज जैसे यहाँ यहाँ पर डालेंगे देखिए यहाँ पर पुछी जाती है आपको जो पिन कोड नंबर होता है वहाँ का तो यह भी आप जरूर वहां से ले लिए कि जहाँ आपको जाना है उनका पिन कोड आप जरूर पुछ लीजएगा यह तो आप सर्च इप इसको Google कर सकत जैसे पिन कोड डालेंगे दोस्तों आप देखिए आप किस सीटी आ जाएगी और किस तरह का एरिया है वहां भी आ जाएगा जा रहें और पोस्ट आपिस भी आजाएगा यह भी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा तो यह सब कुछ हमने सेलेक्ट कर लिया है इसके और ही डिजरोषन च्वाइस आपको देखिए यहां पूछ रहा है रिजरोषन च्वाइस बुक इफ यू बर्थ और अलॉडड सेम कोच तो इसको भी हम छोड देते हैं यह इसलिए पूछ रहा है दोस्तों अगर आपको कोई स्पेसल कोच चाहिए या कोई देखिए प्रि क्र्डेट और डेबिट कार्ड नेट बैंकिंग वॉलेट भारत क्यूवए और पे ओं डिलिवरी अधर्स और इसमें काफी अच्छ उप्सें थे कि A-T-I-A-M से भी आपकर सकते हैं क्रैइटकर सकते हैं नेट बैंकिंगेंग तो काफी इसमें चीज है पे दरूभी नागी इसमें भी दे सकते हैं यह दिया हुआ है और इसमें देखिए कन्वेंसेंस फीस आपको देगे पंदार रुपय आपको इसमें पढ़ेंगे प्लस जीएस्टी के तो चलिए इसको हम कंट्यूनु अब कर लेते हैं तो दोस्तो जैसी हमने कंट्यून यहां पर करा है तो सारी डेटेल हमारे पास यहां पर आ जाएंगी तो सबसे पहले हमको चेक एक बार कर लेना है कुछ गलती तो हमसे नहीं हुई है नहीं तो देखिए इसमें काफी दिक्कत हो जाती है तो रुड़की से हमको नहीं दिल ली जाना है यह सही है 4 दिसंबर की हमारी डेटा यह भी सही है सनिवार की दो अडल्ट हमने इसमें बुक करें और देखिए जनरल और नाम भी इनके देख लीजी आप तो सब कुछ दोस्तो हमारा सही है यहाँ पर तो आब हमको आगे बढ़ जाने है तो यहाँ पर दोस्तो सबसे पहले आप देख लिजी टिक्कित आपका जो रिजिटर है उसमें आपका टिकेट आएगा तो मोबाईल नमबर और जो इमेल आईडिये इसमें आपको रिजिट करें तो अच्छे से इसको हमने चेक एक बार कर लेना है तो चलिए इसको आप कंटिनियम करते हैं तो फिर से यहाँ पर हमको से पेज होगा आपके सामने ओपन हो जाएगा अब पेमिंट मैथड आप से यहाँ पूछा जाएगा देखिए जो मैंने बताया ता आपको क्रेडिट कार्ड डैबिट कार्ड जो आपका एटीम होता है उससे कर सकते हैं जैसे हम आज करेंगे उसके बाद मल्टिपल पेमिंट सर्वीस है आपर नेट बैंकिंग है पेमिंट गेटवे क्रेडिट कार्ड डैबिट कार्ड और वैलेट्स तो इसमें हम कर रहे हैं क्रेडिट कार्ड और डैबिट कार्ड से तो इसको हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले जो आपको हमने है यहाँ पर select कर लेना है जो credit card का और debit card का है तो इसमें हमको अब पे एंड बुक पे क्लिक कर लेना है अब थोड़ी सी प्रोसेजिंग इसमें होगी दोस्तों अब दोस्तों देखिए यहाँ पर detail हमको कार्ड पे यहाँ पर select जैसी करा तो आपको यह detail यहाँ पर fill करनी होती है तो क्या क्या है दोस्तों detail है देखिए card number आपको देना होगा card number आपके जो debit card होता है उसके सामने दिया रहता है और साथ में इसमें जो expiry date है यह भी दीवी है देखिए month and year यहाँ लिखा रहता है cvv code card के पीछे होता है और name जो होगा आपका जो आपका अपना card होगा उसमें आपका नाम होगा अपना तो यहाँ पर name भी आपको दे देना है तो चलिए हम फटा पट्टेस की information फिल यहाँ पर कर लेते हैं तो दोस्तों card की detail हमने आपे पूरी फिल कर लिए देखिए card number हमने डाल लिया है और इस पी देखिए जो valid ने कपता क्या है यह भी हमने date यहाँ पर डाल दिया month or year cvb code हमने dismantle दिया नाम भी जो हमारे card में था वो भी हमने इसमें डाल लिया है अब इसको दोस्तों हमको करना है पे तो चलिए इस पर क्लिक करते है अब तो यहाँ पर क्लिक करेंगे जो आपके bank से रिजिस्टर मोबाइल नंबर हो उस पर दोस्तों आपको एक OTP आएग तो OTP हमारा आ चुका है तो चलिए OTP आपर फिल हम कर लेते हैं तो OTP दोस्तों हमने फिल कर लिया है फिर से अब इसको हमको submit करना होगा थोड़ी थोड़ी यह processing लेगा दोस्तों तो यहां पर your transaction is in process आप देख सकते हैं यहां पर जो हमारा ticket है देखिए congratulations you have successfully booked a ticket और इसका mail हमको आ जाएगा हमारी ID पर देखिए हमारी ID पर इसका mail आ चुका है अभी मैं आपको दिखाऊंगा ही ticket किस तरीके से आपके साता है और PNR नंबर यहां पर generate हो चुका है देख सकते हैं आप इससे सारी detail ले सकते हैं इसको print भी यहां पर आप कर सकते हैं तो यह सारी दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर detail हमारी आ चुकी दीवन कोच हमको मिला है बर्त देखिए 17 और D1 कोच 17 18 हमको seat मिल चुकी है यहां पर और कोज में हमारा सेम ही है तो काफी अच्छे हमारा यह ticket book हो चुका है उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं इसको आपको डाउनलोड करना है तो यहां पर आपको देखिए इस पर क्लिक करना होगा तो यह हमारा ticket दोस्तों यहां पर download हो चुका है अब इसको देखिए यहां पर हमने पूरी detail हमारी यहां पर आ चुकी है तो यहां से इसको directly आप print कर सकते हैं तो इस तरह से दोस्तों आप मारा ticket जो होगा हमने यहां पर book कर लिया है और सारी detail भी हमारे जो हमारी ID होगी email ID उस पर आ चुकी होगी तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितने आसानी से हमने बिल्कुल simple step है आपको बता है दोस्तों आपको पता चलिए और किस तरीके से आपको किस तरीके से कम्प्यूटर या टॉप की है या टॉक करना है तो दोस्तों अगर वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों चलिए दोस्तों आपको नहीं वीडियों पहती चलिए पहती चलिए पूंक करीए